लीआ आधे आधे जाएंगे आधे सीरगहो להूदू के बनाते हैं पहले मैं आपको दिंखाऊंगा कि टेबल येसे बनाते हैं बाध में आप स्क्वेर पेपर को हाफ में फोल्ड कर दीजिए और फिर बाद में एक और बार उसको फोल्ड कर दीजिए फिर यह जो हमने ऐसे किया ता उसको एक ही साइड से फोल्ड कर दीजिए और जो ऐसा फोल्ड किया था उसको ही निकाल दीजिए फिर यह एक ट्राइंगल को यह जो लाइन है उस पे ले किया यह आप फिर नेक्स्ट वान को भी ऐसे और बाद में दूसरे इसको भी रिपीट और फिर बाद में उल्टा करके जहाँ पे आपका ऐसा नहीं दिख रहा है वहाँ पे आप ऐसे ट्राइंगल से फोल्ड कर दीजिए पीछे जहाँ पे आपका ट्राइंगल नहीं हुआ है और फिर बाद में उसको ऐसे इदर फोल्ड कर दीजिए और यह आपका जो बचेगा उसको आप पूल्टा करके इदर ऐसे फोल्ड कर दीजिए और फिर जो आपका जो बीच में जो ग्याप दिखेगा उसको आप ऐसे खोलके इदर ऐसे डाइमंड बना दीजिए और फिर अपोजेट साइड पे भी सेम और फिर बाद में इसको ऐसे जो डाइमंड आपने बनाया है उसको ऐसे सीधा कर लीजिए तो अब हमारा टेबल हो गया है ठीक है टेबल तो हो गया अब अभी आपको दिखाएगी कि चेर कैसे बनाते है यह कॉर्नर और यह कॉर्नर को ऐसे कर दिए और फिर इसे खोल दीजिए और फिर यहाँ पर जो लाइन दिखेगी यह कॉर्नर उसे टच कर दिए और दूस्ता भी वैसे ही और फिर इसमें से एक आपको खोलना है और फिर यहाँ पर ट्रैंगल तो फिर यह कॉर्नर यह दो ट्रैंगल को खोल दीजिए और इसे यहाँ तक लाइए और फिर यह इस कॉर्नर को ऐसे ट्रैंगल में कर दीजिए जब आपने इसे पहले किया था और फिर इन दोनों ट्रैंगल को खोल दीजिए और फिर आपका यह खोला होगा तो इसे ऐसे कर दीजिए और फिर इसे आपकेर और फिर इसे आसे ट्रैंगल कर दीजिए और फिर दूसरा भी वैसे और फिर जो है इसे ऐसे कर दो और फिर इसे ऐसे और फिर इसे भी वैसे भी अब फिर इन दोनों को खोलो और इसे भी और ये बन गई चेयर जिर रेखो हमारी चेयर रेडी हो गई अब हमारे चेयर और टेबल स्टड़ी करने के लिए रेडी हो गए है अगर आपको हमारा चैनल पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए थांक्यू